हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे how to delete WhatsApp account permanently. So guys, अगर आप अपना व्हाट्सअप अकाउंट को हमेशा के लिए डिलीट करना चाहते हो तो प्लीज़ वीडियो को अंत तक जरूर देखना। तो सबसे पहले आपको अपना व्हाट्सअप अकाउंट को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस शो होता है। सो गाइस, सब आपको अभी यहाँ पे टॉप राइट कॉर्नर पे थ्री डॉट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। सो गाइस, सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शन देखने को मिल जाता है। सो गाइस, यहाँ पे आपको सिंपली सेटिंग्स पे क्लिक कर देना है। सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस शो हो जाता है। सो गाइस, यहाँ पे आपको अकाउंट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है टॉप पे। सो गाइस, सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। अकाउंट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको पांच ऑप्शन देखने को मिल जाता है। आपको सबसे नीचे डिलीट माई अकाउंट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। सो गाइस, सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको बता रहा है अगर आप इस अकाउंट को डिलीट कर दोगे तो आपका सारा मैसेज हिस्ट्री इरेज हो जाएगा और आप सभी ग्रुप से लेफ्ट हो जाओगे ऑटोमेटिकली और आपका पेमेंट इन्फॉर्मेशन भी डिलीट हो जाएगा। और यहाँ पे आपको चेंज नंबर का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अगर आप चाहें तो अपना नंबर चेंज कर सकते हो, लेकिन अभी हमें व्हाट्सअप अकाउंट को हमेशा के लिए डिलीट करना है। सो गाइस, यहाँ पे आपको अपना कंट्री सिलेक्ट करना है। मेरा कंट्री है इंडिया। अगर आप कोई और कंट्री से हो सो गाइस यहाँ पे आप उसको भी सिलेक्ट कर सकते हो। सिंपली यहाँ पे आपको क्लिक करना है, आप अपना कंट्री भी सिलेक्ट कर पाओगे। तो इसको पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस हो जाता है। आपका जो भी कंट्री है आप यहाँ पे सर्च करके ऐड कर सकते हो। मेरा कंट्री है इंडिया, तो मैं इंडिया सिलेक्ट कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर एंटर कर देना है। सो गाइस, मेरा मोबाइल नंबर मैं एंटर कर देता हूँ। मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद यहाँ पे आपको रेड कलर में डिलीट माई अकाउंट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, रेड कलर में। सो गाइस, सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको कोई एक रीज़न सिलेक्ट करना है, तो सिलेक्ट रीज़न पे आप क्लिक कर देंगे यहाँ पे।
इसके बाद यहाँ पे आपको बहुत सारा रीज़न देखने को मिल जाता है, जैसे कि I am changing my device, I am changing my phone number, I am deleting my account temporary, WhatsApp is a missing a feature, WhatsApp is not working. So guys मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर देता हूँ I am changing my phone number. आप कुछ भी सिलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे आप फीडबैक दे सकते हो। मैं अभी स्किप कर देता हूँ, मुझे इस फीडबैक नहीं देना। और यहाँ पे आपको नीचे delete my account red colour में देखने को मिल जाता है। सो गाइस सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अगर आप चाहें तो अपना नंबर चेंज कर सकते हो, नहीं तो आप अकाउंट को डिलीट कर सकते हो। सो गाइस अभी हमें इसको डिलीट करना है। सो गाइस सिंपली आप डिलीट अकाउंट पर क्लिक कर देना। इसके बाद यहाँ पे आपको वार्निंग साइन शो हो जाता है और इसने बताया है अगर आप अभी अकाउंट को डिलीट करोगे तो ये हमेशा के लिए डिलीट हो जाएगा और आपका चैट हिस्ट्री भी शो नहीं होगा और पेमेंट हिस्ट्री भी डिलीट हो जाएगा। अगर आपने अभी किसी को पेमेंट दिया है, अगर आप लोड हो रहा है तो वो भी कैंसिल हो जाएगा। सो गाइस यहाँ पे आपको नीचे रेड कलर में डिलीट माई अकाउंट देखने को मिल जाता है। सो गाइस सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे आपका व्हाट्सअप अकाउंट हमेशा के लिए डिलीट हो जाएगा और ये स्टार्टिंग से आ जाएगा। यहाँ पे आप अग्री कर सकते हो और यहाँ पे आपको न्यू नंबर एंटर कर देना है। सो गाइस इसी प्रकार से आप अपना व्हाट्सअप अकाउंट को परमानेंटली डिलीट कर सकते हैं। So guys thank you for watching this video. I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। सो वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कीजिएगा। चैनल पे नया है तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे। जय हिंद, वंदे मातरम।